हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? तो मैं vaibhava srivastava एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel success pride पर। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम irrigation engineering में चल रहे हैं और आज हम फिर से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करने वाले हैं जिसका नाम है क्रॉस ड्रेनेज वर्क। और अगर हम क्रॉस ड्रेनेज वर्क की बात करें तो लास्ट टू टू थ्री इयर्स से देखा जा रहा है कंटिन्यूसली SSCJE इस इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछ रहा है, Gate इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछ रहा है, ESE में तो जनरली पूछे ही जाते थे और जितने भी हमारे JE Exams हैं ऑल्टरनेट सभी एग्जाम्स में इस टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो हमें इस टॉपिक को थोड़ा सा समझना जरूरी है। बहुत ही सिंपल टॉपिक है, बस हमें आंखों में डायग्राम बसाने हैं, केवल और केवल डायग्राम बसाने हैं। अगर आप तुमने आंखों में डायग्राम को बसा लिया तो ये टॉपिक बिल्कुल ईजीली कंप्लीट हो जाएगा। अगर हम क्रॉस ड्रेनेज वर्क की बात करें तो क्रॉस ड्रेनेज वर्क होता क्या है? ड्रेनेज का मतलब होता है पानी का बहना, ड्रेनेज का मतलब पानी, और क्रॉस मतलब ऐसा हो सकता है दो ड्रेनेज आपस में एक दूसरे को काट रहे हैं, और जब दो ड्रेनेज आपस में एक दूसरे को कैंसिल आउट कर रहे हैं तो उस कंडीशंस में क्या होगा, हमें एक ऐसा स्ट्रक्चर बनाना है जो इन दोनों को मिक्स ना करे। सपोज नीचे से एक रेलवे लाइन जा रही है, ये जा रही है, और इसी को क्रॉस करते हुए एक क्या जा रहा है, रोड जा रहा है। तो अब रोड को, जो रोड है आपका, जब ट्रेन आएगी उस समय रोड को बंद करना पड़ता है बार बार, और अगर हमें बंद करना पड़ता है पीछे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक एक्युमुलेट हो जाता है, इकट्ठा हो जाता है। तो हम क्या करेंगे, रेल लाइन नीचे से जा रही है, इसके ऊपर से एक ब्रिज बना देंगे, ऊपर से एक ब्रिज बना देंगे जहां से रोड ऊपर से होकर के जाएगा, रेल लाइन नीचे से। तो देखो रेल लाइन नीचे से जा रही है और ब्रिज हमेशा जो रोड ब्रिज है, रोड का ब्रिज जा रहा है वो रोड रोड रोडवे लाइन ऊपर से जा रही है। तो देखो दोनों अलग अलग लेवल पर हो गए या नहीं? सेम लेवल पर होते तो किसी एक ना एक को रोकना होता या दोनों ही ट्रैफिक स्ट्रीम को मिक्स कर देते। उसी तरीके से सपोज मान लो एक कैनाल जा रही है और कैनाल के बीच में आ गया नेचुरल ड्रेनेज, मतलब कोई रिवर आ गई, तो ये एक तरीका है कि कैनाल को रिवर के साथ मिक्स कर दो। अगर कैनाल को रिवर के साथ मिक्स कर दोगे तो हो सकता है कुछ ड्रॉबैक हो, कैनाल का जितना डिस्चार्ज आ रहा था आगे से उतना डिस्चार्ज ना मिले, आगे उतना डिस्चार्ज रिवर को क्रॉस करने के बाद उतना डिस्चार्ज ना मिले। दूसरा तरीका है दोनों को अलग अलग तरीके से कैरी कर लो, कैनाल को या तो फिर नीचे से या कैनाल को इसके ऊपर से ले जा करके एक ट्रफ वगैरह बनाएंगे। ट्रफ मतलब जैसे कि हम बात करें एक स्टील का कंटेनर रख दो, स्टील का एक कंटेनर रख दो कैनाल शेप का कि इसके ऊपर से पानी को ले जा रहे हैं। तो एक पाइप लो, एक बड़ा डायामीटर का पाइप लो और उसको आधा काट दो। इस तरीके से एक बड़ा डायामीटर का पाइप लिया और उसको आधा काट दिया, ये बन गई है एक कैनाल। इस कैनाल के ट्रफ को पियर्स वगैरह लगा करके, यानी फाउंडेशंस वगैरह लगा करके ऊपर से कैनाल निकाल दो और नीचे से क्या निकाल दो आप, नीचे से निकाल दो ड्रेनेज। तो ये नीचे से ड्रेनेज जाएगा और ऊपर से कैनाल निकल गई। तो ये दोनों स्ट्रीम एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं, तो क्रॉस ड्रेनेज हो गया अवेलेबल यानी, और क्रॉस ड्रेनेज प्रोवाइड करने के लिए हमें जो स्ट्रक्चर बनाना है उसको हम क्या बोल देंगे, उसको हम बोल देंगे हमारा cross drainage structure बोला जाएगा। क्या बोला जाएगा? cross drainage structure बोला जाएगा। तो अब तुम्हें ये बात समझ में आई cross drainage structure का मतलब क्या है, क्रॉस ड्रेनेज वर्क का मतलब क्या है। तो देखो, हमने बात की हुई थी जब हमने कैनाल को अलाइनमेंट के बेसिस पे डिफाइन किया हुआ था, हमने डिफरेंट कैनाल्स पढ़े हुए थे। वाटर साइड कैनाल, वहां cross drainage structure की जरूरत नहीं होती है। कंटूर कैनाल, वहां cross drainage structure की जरूरत होती है। साइड स्लोप कैनाल, वहां भी जरूरत नहीं होती है क्योंकि पैरेलल होगा नेचुरल स्ट्रीम के। तो हम बात करें डिफरेंट टाइप की जब कैनाल्स की बात करते हैं तो वहां पर cross drainage structures बनाना पड़ेंगे, और cross drainage structures एक कॉस्टली कंस्ट्रक्शंस होते हैं। क्या होते हैं? कॉस्टली कंस्ट्रक्शन। तो हमें बिल्कुल एनालिसिस करना है, उसके बाद cross drainage structure बनाना है। तो अभी मुझे बताओ, क्रॉस ड्रेनेज वर्क का मतलब समझ में आ गया? ऐसे स्ट्रीम जो आपस में एक दूसरे को क्रॉस कर रही हैं बट उनको इंटरमिक्स नहीं होने देना, एक साथ मिलने नहीं देना है। तो दोनों स्ट्रीम को हम दो डिफरेंट लेवल पे लेकर के जाएंगे, एक नीचे से लेकर के जाएंगे, एक ऊपर से लेकर के जाएंगे, और ऐसे कंस्ट्रक्शन करने के लिए जो स्ट्रक्चर्स बनेंगे उन्हें हम क्या बोलेंगे? cross drainage work बोला जाएगा। क्या बोला जाएगा? Cross drainage work. तो सपोज यहां से ये एक रिवर जा रही है, ये एक रिवर जा रही है, रिवर जा रही है, मतलब नेचुरल ड्रेनेज है, नेचुरल ड्रेनेज जा रहा है, ठीक है। अगर नेचुरल ड्रेनेज जा रहा है तो हमने क्या किया, यहां से एक कैनाल पास हो रही है, ये कैनाल, ये क्या है, ये कैनाल पास हो रही है। तो हमने बात की कैनाल, कैनाल अब जो पास हो रही है वो कैनाल या तो हमारा ऊपर से पास होगा या फिर कहां से होगा, नीचे से पास हो रहा है। तो दो कंडीशन हो सकते हैं, या तो कैनाल ऊपर से पास होगा या नीचे से पास होगा। या फिर दूसरा तरीका, दूसरा तरीका क्या हो सकता है, एक तरीका ये हो सकता है, दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि जो हमारा कैनाल है, ये कैनाल, कैनाल सीधे जा रहा है, कैनाल तो हमने यहां से पास किया बट नेचुरल ड्रेनेज या तो हम बोल दें ऊपर से पास हो रहा है या फिर नीचे से पास हो रहा है, या फिर ऊपर से पास हो रहा है या फिर नीचे से पास हो रहा है। दोनों में किसी भी तरीके से आप बात कर सकते हैं कि यहां पर इस तरीके की क्रॉसिंग हो रही है। तो अभी आप बताइए बात समझ में आई? तो ये वर्क क्या कहे जाएंगे, cross drainage structures कहे जाएंगे, जो कि एक कॉस्टली कंस्ट्रक्शंस कहे जाते हैं। क्या कहे जाते हैं? कॉस्टली कंस्ट्रक्शन। दो अलग अलग डायग्राम है, उसमें एक ही मत मान लेना, ठीक है। कॉस्टली कंस्ट्रक्शंस कहे जाते हैं, इनको हम बोलते हैं हमारे कॉस्टली कंस्ट्रक्शन, ठीक है।
अब इनकी जरूरत क्यों पड़ी? हमने बात की थी वाटरशेड कैनाल, सबसे इकोनॉमिकल कैनाल कौन सा है? वाटरशेड कैनाल। और वाटरशेड कैनाल को हम जनरेट या डेवलप करने की कोशिश करते हैं, कंस्ट्रक्ट करने की कोशिश करते हैं। और अगर मान लीजिए कैनाल नीचे है, कंटूर कैनाल है, नीचे है, तो कंटूर कैनाल को ऊपर वाटरशेड या रिज तक ले जाना पड़ेगा या नहीं? पहले कंटूर कैनाल को उठा करके वाटरशेड या रिज तक ले जाना पड़ेगा और उसके बाद उसको डिजाइन करेंगे तो हम बात करेंगे वहां cross drainage structure आए कैसे, नहीं बात समझ में आई, ठीक है, समझना आप फिर से, ठीक है। ये जा रही है एक रिवर, ये क्या है, एक रिवर जा रही है, यहां से एक कैनाल बना रहा है, जो वाटर साइड है वो इस तरीके से आ रहा है, ये वाटर साइड है ए बी, तो ए बी हमारा क्या हो गया है, वाटर शेड या रिज हो गया है, वाटर शेड हो गया है या हमारा रिज हो गया है, ठीक है। लेकिन हमें जो कैनाल निकालनी है, कैनाल यहां से निकल के आएगी ये, तो अगर हम बात करें ये ओ सी और डी, तो ओ सी डी हमने क्या बोला, ये कैनाल का अलाइनमेंट निकल के आएगा, कैनाल अलाइनमेंट निकल के आएगा। और अगर कैनाल अलाइनमेंट निकल के आया तो हो सकता है यहां छोटी छोटी डिस्ट्रीब्यूटिव, वाटरशेड का मतलब क्या था, top portion of of hill portion, top portion, ठीक है। और टॉप पोर्शन से नीचे की तरफ क्या कंटूर लाइन में इस तरफ से ये छोटी छोटी ट्रिब्यूटरीज, किसी भी रिवर की ट्रिब्यूटरीज, ये ट्रिब्यूटरीज यानी उसकी धाराएं, ठीक है, जा सकती हैं या नहीं। तो ये जो रेड पेन से है जो ट्रिब्यूटरीज बनाई है, ये हमारा नेचुरल ड्रेन्स हो गया या नहीं, नेचुरल ड्रेन्स हो गया। तो हम क्या कर रहे हैं, रिवर से कैनाल तो निकाली है, लेकिन कैनाल का जो कंस्ट्रक्शन करना है वाटर शेड के अलोंग करना है, तो वाटर शेड के अलोंग करना है तो हम रिवर से जो पानी आएगा उसको पहले वाटर शेड तक ले जाएंगे, और जब वाटर शेड तक ले जाएंगे तो बहुत सारे स्ट्रक्चर नेचुरल ड्रेन्स उसको क्रॉस कर सकते हैं, और हमें क्या बनाना पड़ेगा, cross drainage structure. अब देखो समझना कैसे दिख रहा है तुम्हें, समझना देखना, ये हिल दिख रहा है, रिवर यहां कहीं बहेगी नीचे, यहां बह रही है, ठीक है। अब देखो ये है रिज, रिज पॉइंट, ये मार करके अलोंग हो गया रिज पॉइंट, रिज पॉइंट दिखा, रिज पॉइंट। और अगर हम बात करें कैनाल को ऊपर ले जाना है तो ये पानी को थोड़ा सा ऊपर ले जाना पड़ेगा, पानी को थोड़ा सा, या रिज यहां पर नीचे आ गया है, थोड़ा सा रिज वाला पॉइंट नीचे आ गया है, तो कैनाल को यहां ले जाना है, इस वाले पॉइंट पर ले जाना है, और इस वाले पॉइंट पर ले जाना है तो ऊपर से जो पानी आ रहा होगा क्या इसको कट करेगा या नहीं, बिल्कुल कट करेगा। और वही कट है जो ट्रिब्यूटरीज हैं, जो ऊपर से नीचे आ रही हैं, ये ट्रिब्यूटरीज हैं और ये इस तरीके से लेकर के आ रहा है। तो इमेज क्लियर हुई, cross drainage structures बनाने की जरूरत पड़ेगी या नहीं? बिल्कुल पड़ेगी, बिल्कुल पड़ सकती है, cross drainage structure बनाने की जरूरत बिल्कुल पड़ सकती है। तो ये कंडीशंस यहां पर होती हैं। बहुत बढ़िया समझ में आया होगा, I hope कि जिन्होंने इमेजिन कर लिया होगा उन्हें कंप्लीटली चीजें समझ में आ चुकी होंगी, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं when when a canal crosses to a natural drainage, to a nat-, natural drainage, comma, in that condition, in that conditions to keep the streams, streams separate with canal, some structures are, some structures are constructed, comma, known as cross drainage work या cross drainage structures, known as CD work या CD structures, cross drainage structures। तो कब होगा? जब एक कैनाल और एक नेचुरल ड्रेनेज आपस में क्रॉस कर रहे हैं, उस कंडीशन। अब किसी को क्वेश्चन आएगा सर ये 90 डिग्री पे बनाया, हमेशा 90 डिग्री पर होगा। बेटा जरूरी नहीं 90 डिग्री पर हो, जरूरी नहीं है 90, बट मोस्ट कॉमनली ये देखा गया है हम दोनों को 90 डिग्री पर लेकर के जाएँगे, 90 डिग्री पर लेकर के आएँगे, थोड़ा सा सुटेबल हो जाता है, ठीक है, क्योंकि लेंथ जो ओवरलैपिंग लेंथ होगी वो कम होगी। अगर हम इंक्लाइंड में लेकर के गए तो ओवरलैपिंग लेंथ जो है वो बढ़ जाती है। तो मोस्ट कॉमनली हम कोशिश करेंगे कि स्ट्रेट लाइन के फॉर्म में वहाँ से क्रॉस कर दें, कम से कम कंस्ट्रक्शन कॉस्ट वहाँ पर हम लेकर के आए। तो when a canal crosses to a natural drain drainage, in that conditions to keep the stream separate with canal, some structures are constructed known as cross drainage work. These are when a canal is taken, is to be taken to ridge or watershed, ridge or watershed, comma, it crosses number of natural streams, natural streams. Hence, cross drainage work is required. Hence, cross drainage work is required. Cross drainage work क्या होता है? रिक्वायर्ड होता है उस कंडीशन में न, न, क्योंकि हम क्या बनाना चाह रहे हैं, हम बनाना चाह, चाह रहे हैं वाटरशेड या रिज कैनाल, जो कि हमारा एक इकोनॉमिकल कंस्ट्रक्शन होता है, इसलिए हम वाटरशेड या रिज कैनाल बनाना चाह रहे हैं अदर देन कंटूर या साइड स्लोप कैनाल के। तो हम रिज या रिज पॉइंट तक या वाटरशेड तक हम लेके जाएँगे और उसके बाद हम बात करेंगे, आगे की बात करेंगे, ठीक है। Next point, it is CD work is, ऐसा लिखिएगा, CD work is costly construction, costly construction, so it should be avoided, it should be avoided if possible, if possible by changing the, if possible by changing the can, canal alignment और by changing the canal alignment, यहां लिख रहा हूं, और by diverging the scheme, diverging the stream, या तो आप स्ट्रीम को डाइवर्ट कर दें या फिर कैनाल अलाइनमेंट को चेंज कर दें। अगर ये कंडीशन पॉसिबल है तो उस कंडीशंस में हम ये कंडीशंस पहले अडॉप्ट करते हैं rather than cross drainage work के, cross drainage work के, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो cross drainage work में कई बार ऐसा cross drainage work, अगर हम cross drainage work ऐसा कुछ पॉसिबल नहीं हो पा रहा है कि दोनों को अलग-अलग रख रहा है और वहां बोल दिया गया है कि दोनों को मिक्स भी कर सकते हैं, तो ज़्यादा बेटर होता है कि हम मिक्सिंग वाला क्रॉस, cross drainage work बनाते हैं। दोनों का मिक्सिंग होगा, फिर एक यहां से निकल जाएगा और कुछ पोर्शन यहां से निकल जाएगा, बीच में वाटर का पूल बन जाएगा, बीच में क्या बन जाएगा, वाटर का पूल बन जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट फोर, अब हमसे बात की जाती है कितने टाइप के cross drainage work पॉसिबल होते हैं, तो हम लिखेंगे following type of cross drainage works are possible, following types of cross drainage works are possible. कौन कौन से होते हैं अब हम एक एक करके देखेंगे। पहला, पहला वाला, पहला अगर हम बात करें cross drainage work, cross drainage work carrying canal over drainage. एक cross drainage work है जिसमें कैनाल क्या हो रहा है, ड्रेनेज के ऊपर है। कैनाल जो जा रहा है वो ऊपर से आ रहा है और ड्रेनेज क्या है, नीचे है। तो यहां पर अगर हम बात करते हैं तो दो, यहां पर दो तरीके के वर्क डिफाइन है। एक है aqueduct, aqueduct और दूसरा है syphon aqueduct, ठीक है। दो तरीके के वर्क यहां डिफाइन है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं सेकंड वाला, cross drainage work carrying drainage, या फिर हम बोल सकते हैं नेचुरल ड्रेनेज ओवर कैनाल। तो यहां पर भी दो डिफाइन है। एक डिफाइन है आपका super passage, और दूसरा आपका जो डिफाइन है वो होता है Canal syphon, Canal syphon या सिंपली आप उसको बोलते हो और syphon, ठीक है। और थर्ड वन जो हमारा होता है वो होता है cross drainage work intermixing, intermixing, intermixing canal with drainage. जो कैनाल और ड्रेनेज को हम बात करते हैं, क्या कर रहे हैं, सेम लेवल पर लेकर के आ रहे हैं, ठीक है। cross drainage work, ठीक है, इंटरमिक्सिंग कैनाल विथ ड्रेनेज, जो कैनाल को एक ही साथ मिक्स कर रहे हैं, या फिर हम लिख सकते हैं एडमिटिंग कैनाल विथ ड्रेनेज। तो यहां पर भी दो तरीके के वर्क होते हैं। एक हमारा होता है Level crossing, Level crossing जैसे कि चौराहा है, चौराहे पे क्या होता है, दो क्रॉसिंग तो है लेकिन लेवल में है, एक ही लेवल में है। दूसरा होता है inlet and outlet, sorry inlets and outlets, inlet and outlets, तीन तरीके के। तो एक एक करके तीनों को हम पढ़ेंगे। पहला है cross drainage work carrying canal ऊपर ड्रेनेज, ठीक है। तो क्रॉस ड्रेनेज में क्या है, पहले ऊपर क्या आएगा कैनाल, नीचे आएगा ड्रेनेज। फिर दूसरे टाइप का इसका चेंज कर दो, ड्रेनेज को नीचे ले आना और कैनाल को ऊपर ले आना। फिर क्या करना, दोनों को मिक्स कर देना है। तो यहां पर आएगा aqueduct एंड syphon aqueduct, यहां पर आएगा super passage and canal syphon या syphon, और यहां पर क्या आ जाएगा Level crossing या इनलेट एंड आउटलेट। तो इनकी बात हम एक एक करके करने वाले हैं आगे की ओर बढ़ते हुए, ठीक है। तो पहला हेडिंग डालिएगा, cross drainage work carrying canal over drainage, cross drainage work carrying canal over drainage, ठीक है। तो पहली heading cross drainage work carrying canal over drainage. Drainage के ऊपर हम क्या रख रहे हैं, कैनाल रख रहे हैं। तो हम ध्यान रखिएगा, ये वर्क हमसे जनरली पूछा जाता है कब प्रोवाइड किया जाता है। तो देखिएगा जितने भी cross drainage work हैं तो वो किसी करने की फैक्टर पर डिपेंड करते हैं। वो फैक्टर क्या है, वो फैक्टर है कि कैनाल और, और जो ड्रेनेज है उनका साइज क्या है, कौन बड़ा है और कौन छोटा है। दूसरा किस पे डिपेंड करता है, दूसरा डिपेंड करता है कैनाल के बेड लेवल और ड्रेनेज के बेड लेवल, कैनाल का फुल सप्लाई लेवल और ड्रेनेज का हाई फ्लड लेवल, यानी water level and bed location of canals, इन पर भी ये डिपेंड कर रहा होता है। तो हम बात कर रहे हैं यहां पर canal cross drainage work carrying canal over drainage. तो ध्यान रखना, it is provided, it is provided provided when drainage is bigger than bigger than canal size. जो ड्रेनेज का साइज है वो कैनाल के साइज से काफी बड़ा है, तभी तो हम बात कर रहे हैं कैनाल को ऊपर ले गए हैं और ड्रेनेज को कहां रखा हुआ है, नीचे रखा हुआ है। तो when drainage is bigger than canal size, drainage जो होगा कैनाल साइज से काफी बड़ा होगा, उस कंडीशंस में हम बात कर रहे हैं, उसको हम क्या रखते हैं, हम ये वाला वर्क प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, लिखिएगा in this arrangement, in this arrangement canal is taken up to the ground level, taken up from the, taken up, taken above the ground level, या ऐसा भी लिख सकते हैं, किसको ले जा रहे हैं, कैनाल बेड, ऐसा लिखिएगा, canal bed is taken above the ground level, canal bed को ग्राउंड लेवल से ऊपर ले जा रहे हैं। ठीक है, अगर हम बात कर रहे हैं कैनाल बेड को कहां ले जा रहे हैं, ग्राउंड लेवल से ऊपर ले जा रहे हैं, और कैनाल बेड को अगर ग्राउंड लेवल से ऊपर ले जा रहे हैं तो वहां पर भी कंडीशंस अलग-अलग हो सकती हैं। तो हम बात कर रहे थे यहां पर दो तरीके के स्ट्रक्चर होते हैं, पहला होता है आपका क्या है, aqueduct, और दूसरा आपका होता है syphon aqueduct. तो ये क्या होते हैं समझिएगा, डायग्राम पहले बना रहा हूं उसके बाद डेफिनेशंस लिखूंगा। ठीक है, डायग्राम समझना, डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिएगा नीचे क्या लेके जाना है आपको, ड्रेनेज, ये ड्रेनेज है, नीचे क्या है, ड्रेनेज। ये मान लीजिए आपका ग्राउंड लेवल आ गया है। ठीक है, ये यहां पर आपने बनाया है कैनाल, ऊपर एक ट्रफ के थ्रू आप क्या ले जा रहे हैं, कैनाल। ये कैनाल को लेकर के गए, और अगर कैनाल को लेकर के गए तो यहां पर भी आप ऐसा ऐसा कर सकते हैं कि इस तरीके से आपने यहां पर कैनाल को सपोर्ट देने के लिए कुछ ना कुछ बनाया। साइड में क्या बनाया है यहां पर, रोड, ये क्या बनाया है, रोड बनाया हुआ है। ठीक है, तो ऊपर साइड में कौन है, ऊपर साइड में है कैनाल, और नीचे साइड में क्या है, ड्रेनेज है। तो अगर हम बात करते हैं ड्रेनेज की, तो ड्रेनेज जो है वो हमारा इस तरीके से फ्लो हो रहा है। ड्रेनेज मतलब बोर्ड के प्लेन में है ड्रेनेज, और बोर्ड के प्लेन के परपेंडिकुलर क्या है, वो हमारा कैनाल का फ्लो है। तो हम बात कर रहे हैं फ्लो, इसका साइन का मतलब क्या है, फ्लो परपेंडिकुलर टू पेपर और बोर्ड, परपेंडिकुलर टू पेपर और बोर्ड, या हम बोल सकते हैं perpendicular to the plane, plane के परपेंडिकुलर ये डायरेक्शन है, ठीक है। तो अगर हम बात करें यहां पर, तो कैनाल का जो लेवल होता है ये पानी का लेवल है और इसको बोलते हैं high flood level, sorry drainage का जो लेवल होता है उसको बोलते हैं हाई फ्लड लेवल। और ये जो लेवल है, ये लेवल बनाया हुआ है मैंने किसका, ये लेवल बनाया हुआ है मैंने कैनाल का, तो इसको बोलते हैं फुल सप्लाई लेवल। क्या बोला जाता है, फुल सप्लाई लेवल। तो यहां लिख सकते हो एच एफ एल मतलब क्या है, high flood level, high flood level in the drainage. और F S L full supply level, full supply level किसमें हम बात कर रहे हैं, कैनाल के अंदर। फुल सप्लाई लेवल क्या होता है वो कैनाल के अंदर बात कर रहे हैं, ठीक है। और ये जो स्ट्रक्चर बनाया गया है वो किसका बनाया गया है, वो कैनाल का बनाया गया है। तो देखो अगर मैंने बोला ये हमारा ग्राउंड लेवल था तो कैनाल को ग्राउंड लेवल से ऊपर ले गए, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि ग्राउंड लेवल यहां ना हो करके थोड़ा सा यहां पर प्रोवाइड हो, ये भी पॉसिबिलिटी है। क्यों ऐसा क्यों करते हैं, ऐसा क्यों करते हैं उसका रीजन बता रहा हूं। देखो कई बार क्या होगा, जब ये हाई फ्लड लेवल बढ़ेगा तो कैनाल के बाहर साइड पे पानी का लेवल बहुत ज्यादा आएगा, कैनाल के बाहर साइड पे पानी का लेवल बहुत ज्यादा आएगा, ठीक है। तो अगर हम बात करें, इसको मैं डॉट से बना रहा हूं एच एफ एल, ठीक है। तो कैनाल के बाहर साइड पे पानी का लेवल, और जब हाई फ्लड लेवल बढ़ेगा तो ये जो पोर्शन है इसको हम बोलते हैं कैनाल बेड, कैनाल बेड। और नीचे वाला जो पोर्शन है इसको क्या बोला जाएगा, ड्रेनेज बेड, ड्रेनेज बॉटम या ड्रेनेज बेड, ड्रेनेज बॉटम या ड्रेनेज बेड। तो अब देखो यहां पर डेफिनेशन कुछ है aqueduct की, थोड़ी देर में और समझ में आएगी। इसका डायग्राम और बनाते हैं। अगर हम बात करें यहां पर, तो यहां पर कुछ इस तरीके का डायग्राम आएगा। ये है हमारा रोड इंस्पेक्शन के लिए, ठीक है, ऊपर है कैनाल, यहां पर आपने बनाया है ड्रेनेज, ठीक है, और ड्रेनेज को कुछ इस तरीके से आपने यहां पर निकाला। तो आपने क्या बात की हुई थी, ये ग्राउंड लेवल है, ठीक है। आपने क्या बात की हुई थी, ये आपका कैनाल है और यहां पर ये डॉटेड लाइन, ठीक है। तो आपने बोला था ये जो पोर्शन है वो इस तरीके से है, ये किसका है, कैनाल का, ये किसका है, ड्रेनेज का, ठीक है। और आपने बात की हुई थी इसका फुल सप्लाई लेवल अभी भी सेम है, एफ एस एल सेम है, लेकिन ड्रेनेज का, ड्रेनेज का हाई फ्लड लेवल काफी ज्यादा बढ़ गया है, एच एफ एल क्या हो गया, काफी ज्यादा बढ़ गया। और जब एच एफ एल काफी बढ़ गया है तो यहां से जब यहां से अंदर पानी जाएगा तो ये हाइट यहां पर बढ़ गई है। पहले तो कम हाइट थी तो वो इनकॉर्पोरेट कर ले रहा था, लेकिन अब क्या है, हाइट बढ़ गई है। हाइट बढ़ गई है तो उतने ही फ्लड को इसके नीचे से निकलना होगा या नहीं, कैनाल के नीचे से नहीं, और नीचे से निकलना होगा तो ये जो कैनाल के अंदर का पोर्शन होता है इसको थोड़ा सा डिप्रेसिंग एज में बना देते हैं, थोड़ा डिप्रेस करके नीचे ले जा करके बना देते हैं, जिससे कि कंस्ट्रक्शन में आसानी हो जाए, पानी आसानी से निकल जाए। और उसके बाद हाई फ्लड लेवल कुछ यहां पर निकल करके आ जाएगा, बिल्कुल सेम लेवल में निकलेगा और आगे जा करके और ऊपर लेवल बढ़ता हुआ चला जाएगा। तो हाई फ्लड लेवल कुछ इस तरीके से चेंजेस हो रहा है। तो देखो किसी भी कंडीशन में, अब यहां पर जो डेफिनेशन दी जाती है वो कैसे दी जाती है, अगर, अगर, अगर high flood level of drainage, drainage का या नेचुरल स्ट्रीम का जो हाई फ्लड लेवल है is lower than, lower than canal bed level, canal bed level, तो हम बात करेंगे जो कंस्ट्रक्शन होगा उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे aqueduct. तो कैनाल बेड लेवल से चेक करना है। तो यहां पर अगर हम बोलेंगे high flood level of drainage, of drainage is, is above the, above the canal bed level, canal bed level से कहां है, ऊपर है। तो देखो जो स्ट्रक्चर ऊपर है उसका बेड लेवल चेक करना, ठीक है, और जो स्ट्रक्चर नीचे है उसका फुल सप्लाई लेवल या हाई फ्लड लेवल, जो भी कंडीशन होगी वो कंडीशंस हमें चेक करना है। क्लियर हो रही है बात? तो देखो यहां पर क्या बात की हमने, कैनाल बेड, ऊपर जो स्ट्रक्चर उसका बेड की बात की, ऊपर जो स्ट्रक्चर उसके क्या की बात की, <clears throat> बेड की बात की, नीचे जो स्ट्रक्चर है उसके पानी के लेवल की बात की। तो हाई फ्लड लेवल, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट डेफिनेशन का यही मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हम कैसे पहचानेंगे aqueduct है या कैसे पहचानेंगे हम कि हमारा जो है वो हमारा syphon aqueduct है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्लियर है? तो ऊपर वाले का बेड लेवल और नीचे वाले का सब, सॉरी, पानी का लेवल, ठीक है। यहां पर अगर हम बात करते हैं flow occurs, occurs under influence of gravity, influence of gravity, gravity के इन्फ्लुएंस के कारण हमारा क्या हो रहा है, इसमें फ्लो हो रहा है। लेकिन यहां पर flow occurs, due to syphonic action. Syphonic action, flow जो अकर हो रहा है वो किसके कारण हो रहा है? साइफोनिक एक्शंस के कारण। यहां जो फ्लो हो रहा है वो साइफनिक एक्शन हो रहा है, साइफन के कारण एक्शन हो रहा है, ऐसा कुछ एक्शन हो रहा है। तो यहाँ कुछ साइफन बैरल वगैरह लगा देते हैं, एक अरेंजमेंट होता है जिसे हम बोलते हैं बैरल, जो साइफोनिक एक्शंस करता है, ठीक है। तो साइफोनिक एक्शंस के थ्रू यहां पर बैरल हो रहे हैं। कई बार पूछ लेता है कि इन मेथड का एडवांटेजेस क्या है, तो दोनों ही मेथड में जब कैनाल ऊपर दिया गया है और कैनाल के बदल बगल में क्या दिया गया है, रोड दिया गया है, तो कैनाल का इंस्पेक्शन एंड कैनाल का मेंटेनेंस जो है वो इजी हो जाता है। कैनाल का इंस्पेक्शन एंड कैनाल का मेंटेनेंस क्या हो जाता है, इजी हो जाता है। तो ये कंडीशंस हमें यहां पर देखना होती है, ठीक है। तो ध्यान रखना, फ्लो किस में बात कर रहे हैं, ड्रेनेज। तो हम बात करेंगे फ्लो की जगह क्या लिख सकते हो, drainage occur under influence of gravity, यानी ग्रेविटी के कारण ड्रेनेज हो रहा है। और यहां लिख सकते हैं drainage occurs due to syphonic actions. Drainage जो हो रहा है वो किसके कारण हो रहा है, साइफोनिक एक्शंस के कारण हो रहा होता है, ठीक है। तो वो हमें कंडीशंस यहां पर ध्यान रखनी है कि किस किस कंडीशंस में यहां पर किस तरीके की बातें हो रही हैं। तो ये चीज हमें यहां पर ध्यान रखने वाली है। दोनों चीजें समझ में आई बच्चों, ठीक है। और हम बात कर रहे हैं जब फ्लड आया, हाई फ्लड लेवल बढ़ा यानी फ्लड आया, तो वाटर लेवल क्या हो गया, डिप्रेस हो गया, नीचे आ गया। यहाँ पर वाटर लेवल यहाँ पर नीचे आ गया है डाउन स्ट्रीम साइड में, दूसरे साइड में थोड़ा सा नीचे आ जाएगा, और यहाँ पर फुल सप्लाई लेवल का भी वाटर लेवल थोड़ा सा नीचे आ जाता है। तो ये कहानी हुई किसकी, हमारी कंप्लीट कहानी हुई किसकी। यहाँ पर देखो नोटेशन लिख लिया, क्रॉस का मतलब क्या है, flow perpendicular to the board हो रहा है, flow perpendicular to the board हो रहा है, ठीक है। तो यहां पर एक एडवांटेज लिख लेंगे, द ओनली एडवांटेज, दोनों का ही कॉमन एडवांटेज है तो नीचे नोट करके लिख लेना चाहे दोनों। The only advantage of this kind of, of this kind of cross drainage work is inspection and maintenance of canal is easy and possible. Inspection and maintenance of canal is easy and possible. जो भी इंस्पेक्शन है या मेंटेनेंस है वो हमारा क्या हो रहा है, पॉसिबल हो रहा है। तो वो कंडीशंस हमारी क्या कही जाती है, वो हमारी cross drainage work carrying canal over drainage कहा जाता है। तो ये एक कंडीशंस कंप्लीट हो गई। दूसरा पढ़ेंगे हम, दूसरा जो है हमारा वो है cross drainage work carrying दूसरा पढ़ लेते हैं, ठीक है। चलो इसको साफ ही कर देता हूं मैं। <laughs> मैं सोच रहा था कि इसी में चेंजेस कर दूं, लेकिन साफ ही कर देते हैं, ठीक है। चलो देखते हैं, cross drainage work carrying drainage over canal. अब अगर कैनाल को नीचे लिया गया है, मतलब कौन सा स्ट्रक्चर बड़ा है, कैनाल बड़े साइज का है, तो हम लिखेंगे this is preferred when, when canal is bigger than, than drainage. जो कैनाल होती है वो ड्रेनेज से बड़े साइज में है, तो कैनाल को नीचे रखा जाएगा और किसको ऊपर रखा जाएगा, ड्रेनेज को ऊपर रखा जाएगा। ड्रेनेज को क्या रखा जाएगा, ऊपर रखा जाएगा, इस तरीके के अरेंजमेंट में, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं this, in this arrangement, next point, in this arrangement drainage is carried over, the drainage is taken, taken above the, above the ground level over canal. Canal के ऊपर ड्रेनेज को ले जाएंगे। तो यहां पर जो हमने स्ट्रक्चर पढ़े थे, कौन से दो स्ट्रक्चर पढ़े थे? एक हमने स्ट्रक्चर क्या पढ़ा हुआ था, एक पढ़ा हुआ था क्या, super-passage, और दूसरा स्ट्रक्चर जो पढ़ा हुआ था वो पढ़ा हुआ था canal syphon, या हम इसको बोलते हैं केवल सिंपली syphon, ठीक है। अब super-passage की बात कर लें तो हमें क्या करना है, ड्रेनेज को ऊपर ले जाना है। ड्रेनेज को भैया ऊपर ले जाओ, ड्रेनेज को ऊपर ले गए। अगर आप ड्रेनेज को ऊपर ले जाते हैं तो कैनाल कहाँ आएगा, कैनाल नीचे आ जाएगा। कैनाल कहाँ आएगा, कैनाल नीचे आ जाएगा। और कैनाल को नीचे ले आओ। अब कैनाल को नीचे ले आओ तो कैनाल के इंस्पेक्शन की जरूरत नहीं है, ले आए, ठीक है। जो ये स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है ना, ये वाला स्ट्रक्चर, ये फाउंडेशन है, या फिर आप बोल रहे हैं पियर्स हैं या पाइल हैं, जो किसको सपोर्ट कर रहे हैं, ऊपर, ऊपर ड्रेनेज को सपोर्ट कर रहे हैं। ये ड्रेनेज है, ठीक है, अगर ये ड्रेनेज है, सपोज ये ड्रेनेज है, ठीक है, ये ड्रेनेज है, अगर ये इस तरीके का ड्रेनेज है तो ड्रेनेज में अगर हम बात करते हैं तो ड्रेनेज का जो फ्लो हो रहा है ये परपेंडिकुलर टू द बोर्ड होगा या नहीं, और ड्रेनेज का फ्लो में ऊपर की तरफ जो लेवल होगा उसको हम क्या बोलेंगे, हाई फ्लड लेवल। मतलब ये क्या हो गया, ड्रेनेज हो गया। ये क्या हो गया, ड्रेनेज बेड हो गया, bottom of drainage bed, drainage, या हम बात कर रहे हैं बेड है, ड्रेनेज बेड है, रिवर बेड जिसको हम बोल सकते हैं, ठीक है। और यहां पर क्या होगा, ये होगा कैनाल का फुल सप्लाई लेवल। तो ये क्या है, कैनाल है, और कैनाल का क्या है, फुल सप्लाई लेवल। ये जो पोर्शन होगा वो कैनाल बेड हो जाएगा, और यहां पर क्या है, ग्राउंड लेवल है। यहां पर क्या है, ग्राउंड लेवल बनाया हुआ है। तो अब नेक्स्ट स्ट्रक्चर बना लेते हैं थोड़ा सा। नेक्स्ट स्ट्रक्चर बनाने की बात करेंगे, ठीक है। अगर हम बात कर रहे हैं, ये इसका ग्राउंड लेवल है और यहां पर इसको थोड़ा सा डिप्रेस किया गया है, ठीक है। तो अगर हम बात कर रहे हैं यहां पर जो कैनाल का फ्लो है वो कैनाल का फ्लो इस तरीके से है, और यहां पर जो है वो क्या है, ड्रेनेज का फ्लो है, और क्रॉस साइन का मतलब क्या है, ड्रेनेज परपेंडिकुलर टू बोर्ड हो रहा है। अगर हम बात करें तो यहां पर ये क्या है, इसका हाई फ्लड लेवल हो गया है, हाई फ्लड लेवल। तो अब जो है, जो कैनाल का लेवल है वो कैनाल का लेवल कैनाल बॉटम का से, से सॉरी ड्रेनेज के बॉटम से या बेड ऑफ ड्रेनेज से क्या हो चुका है, ज़्यादा हो चुका है। बेड ऑफ ड्रेनेज से क्या हो चुका है, ज़्यादा हो चुका है। तो ये है, यहाँ पर जो लेवल है वो कैनाल बेड लेवल है, सॉरी गलत बना दिया था, ठीक है। ये क्या है, ड्रेनेज बेड लेवल। तो ड्रेनेज का जो है वो बेड है, और जब यहां पर निकल के आएगा पानी तो यहां पर निकलने के बाद कुछ इस तरीके की कंडीशंस हो जाएंगी। ये यहां पर ऐसा फुल सप्लाई लेवल बना करके लेकर के आएगा, ठीक है। तो अब देखो बात, अब क्या समझना है यहां पर, तो यहां पर जो डेफिनेशन लिखोगे क्या होगा, लिखोगे when, when full supply level in canal is below the, below the drainage bed level, drainage bed level, drainage के बेड लेवल के नीचे है, ठीक है। नेक्स्ट यहां पर क्या लिखोगे, full supply level in canal is above the, above the drainage bed level, drainage bed level के क्या है, ऊपर पहुंच गया है। और जब ऊपर पहुंच गया है तो उस स्ट्रक्चर को नाम क्या दिया, canal syphon नाम दिया है। क्या नाम दिया है, canal syphon. और जब नीचे रहेगा तो उस कंडीशन में नाम क्या दिया है, उस कंडीशन में नाम दिया है हमने super-passage नाम दिया है। तो अगेन इसमें क्या एडवांटेज मिल पाए, कैनाल का इंस्पेक्शन एंड रिपेयर हो पाएगा क्या, नहीं, यही इसका बिगेस्ट ड्रॉबैक है। तो हम लिखेंगे the only drawback, only drawback of this construction is that, of this construction is that canal inspection and maintenance, inspection and maintenance is not easily possible, is not easily possible. वो बहुत ही टीडियस प्रोसेस हो जाएगी, बहुत ही बहुत ही बेकार प्रोसेस हो जाएगी। उस कंडीशन में हम कैनाल का मेंटेनेंस या कैनाल के लिए हम बात करें तो कैनाल का, अ, इंस्पेक्शंस रैपिडली नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, यहाँ पर जो फ्लो होता है drainage flow under gravity, under gravity, gravity के कारण फ्लो हो रहा होता है। यहां पर क्या होता है, drainage flow due to syphonic action, किसके द्वारा, साइफोनिक एक्शंस के द्वारा यहां पर ड्रेनेज फ्लो हो रहा होता है। तो ये क्वेश्चंस आपसे यहां पर पूछे जा सकते हैं कि इस तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं कि भैया ये डायरेक्टली होते क्या हैं। अब देखो इनमें एक और एडवांस मैं क्वेश्चन बता रहा हूं, ये तो तुम्हें समझ में आ गया, ये तो तुम्हें समझ में आ गया, तो ये वाला पोर्शन मैं साफ कर रहा हूं यहां वाला, और इस पे कुछ और बताना चाह रहा हूं, ठीक है। एक तो ये कंस्ट्रक्शन हो जाएगा। अब क्वेश्चन कैसे पूछेगा, क्वेश्चन कैसे पूछेगा वो समझना। क्वेश्चन पूछ रहा है, वो पूछ रहा है RL of bed of canal, bed of canal is equal to 100 metre. RL of, RL of drainage bed, drainage bed is equal to 152.5 metre. ठीक है, बोल रहा है आरएल ऑफ फुल सप्लाई या water level, water level in canal is equal to 153 metre and water level, water level in, in drainage is equal to 154 metre. अब आपको ये डाटा दे दिया गया, बताइएगा कौन सा स्ट्रक्चर बनेगा। Aqueduct, ऑप्शन ए कौन सा स्ट्रक्चर बनेगा, aqueduct, option B super passage, option C syphon aqueduct और option D canal syphon, canal syphon, canal syphon. अब ये क्वेश्चन बताओ, सर्वेइंग को इसके साथ इंक्लूड कर दिया है या नहीं? बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, अब समझना क्या क्या बोल रहा है। सबसे पहले कैनाल बेड लेवल कितना है, 100, कैनाल बेड लेवल बना दिया भैया, 100 पे बना दिया है। ड्रेनेज बेड लेवल 152.5, मतलब ये जो लेवल है ये कितना है, 152.5 मीटर है। हो गया। अब क्या बोला है, वाटर लेवल इन कैनाल 153, मतलब इससे ऊपर पहुंच गए 153, वाटर लेवल इन कैनाल 153 ऊपर पहुंच गए या नहीं? और क्या बोल दिया है, वाटर लेवल इन ड्रेनेज कितना, 154। अब बताओ कौन सा स्ट्रक्चर बना, कौन सा स्ट्रक्चर बना, क्या ये canal syphon बन गया या नहीं? ऑब्जेक्टिव कैसे पूछ रहा है, क्या सोच, सोचा था क्या इस तरीके से डायरेक्टली ये डेफिनेशन पूछेगी? नहीं, डेफिनेशन तो पूछ ही सकता है डायरेक्टली, इस तरीके से भी न्यूमेरिकल बना करके आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है और पूछे गए हैं, इनफैक्ट इनफैक्ट पूछे गए हैं इस तरीके से क्वेश्चन। अगर आपको वाटर लेवल इन ड्रेन्स नहीं भी देता, वाटर लेवल इन ड्रेन्स नहीं भी देता, तब भी आप बता सकते थे कि कौन सी कंडीशंस है, क्योंकि आप सोचते वाटर लेवल इन ड्रेन्स नहीं दिया है तब भी हमें पता चला FSL in canal is above the drainage bed level, drainage bed level से तो ऊपर ही है, और जब ड्रेनेज बेड लेवल से ऊपर होगा तो उस कंडीशन में हमारा जो कंस्ट्रक्शन बनेगा वो क्या बनेगा, वो canal syphon बन जाएगा। तो तुम मुझे बताओ ये क्वेश्चन समझ में आया या नहीं? ये क्वेश्चन समझ में आया किस तरीके से बात की? ऑप्शन नंबर डी क्यों हुआ? बिल्कुल कैनाल नीचे है और ऊपर syphon है, इसके डाटा चेंज कर दो तो दूसरा क्वेश्चंस और भी बन जाएंगे। तो I hope कि अब तुम्हें क्लियर हुआ होगा इनके क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। चार तो मैंने जो बॉक्स बंद किए, चार तो ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे और बाकी क्वेश्चन क्या पूछे जाएंगे, रिड्यूस लेवल को बेसिस पे बेसिस मान के क्वेश्चंस आपका फ्रेम किया जा सकता है, रिड्यूस लेवल को बेस मान करके क्वेश्चंस, ठीक है। बट जब कैनाल नीचे होता है और ड्रेनेज ऊपर होता है तो हमें पता है कि कैनाल से क्या होता रहता है, सीपेज होता रहता है या नहीं। कैनाल से क्या होता है, सीपेज। और कैनाल से सीपेज होता रहता है तो कैनाल से सीपेज होने के कारण यहां से लगेगा अपलिफ्ट प्रेशर। क्या लगेगा, अपलिफ्ट प्रेशर। तो एक नोट करके पॉइंट लिखना, नोट करके पॉइंट, नोट करके पॉइंट मेंशन करना, note, if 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 there is drainage, there is drainage above, इसी वाले पॉइंट में लिखना है, above canal and drainage is full, drainage is full. अगर ड्रेनेज फुल है तो देखो ड्रेनेज के कारण जो वेट लगेगा, weight due to drainage, drainage के कारण जो वेट लग रहा है वो क्या लगेगा, नीचे की ओर, और ये लगेगा uplift force, uplift force due to seepage. Seepage के कारण जो अपलिफ्ट फोर्स लगेगा वो ऊपर की ओर लगेगा। तो ये बताओ क्या दोनों फोर्स आपस में बैलेंस कर रहे हैं या नहीं? तो weight of drainage, drainage controls the, controls the uplift force, uplift force को कंट्रोल कर रहा होता है। ये केस नंबर वन, ठीक है। अब मैं केस नंबर टू की बात कर रहा हूं। Case number two, if drainage is empty, drainage is empty, drainage खाली हो कर दिया, ड्रेनेज खाली कर दिया। अगर ड्रेनेज खाली कर दिया तो ऊपर से जो फोर्स लग रहा था, weight due to drainage, drainage के कारण जो वेट लग रहा था वो क्या हो जाएगा, वो that is going to be zero, that is going to be zero. तो अब बचा क्या, केवल ये तो चला गया, अब बचा क्या, ये अपलिफ्ट फोर्स बचा हुआ है। अगर अपलिफ्ट फोर्स बचा हुआ है तो इस कंडीशन में इसका बेस सफिशिएंटली हार्ड होना चाहिए या नहीं, सफिशिएंटली थिक होना चाहिए या नहीं। और अगर बेस सफिशिएंटली थिक नहीं हुआ तो ये ऊपर साइड पे इसको रैप कर देगा या डैमेज करने की कोशिश करेगा या नहीं। तो हम बात करते हैं this is the worst condition if drainage is empty, so this is the, this is the worst condition in which in which structure may fail, structure may fail. तो अगर कभी आपसे पूछा जाए, कभी आपसे पूछा जाए कि जो वर्स्ट कंडीशन है, अगर हम बात करते हैं कि अगर क्रॉस ड्रेनेज वर्क बनाया गया है जो कि ड्रेनेज को कैनाल के ऊपर रख रहा है, ड्रेनेज को कहां रख रहा है, सॉरी ड्रेनेज को कैनाल के ऊपर रख रहा है, उस कंडीशन में वर्स्ट कंडीशन क्या है? वर्स्ट कंडीशन है व्हेन ड्रेनेज इज एम्प्टी या if there is no water in the drainage. या आपसे ये पूछ लिया जाए मैक्सिमम अपलिफ्ट फोर्स जो ड्रेनेज के बेड पे लगना है, अगर फुल सप्लाई लेवल आ गया है तो फुल सप्लाई लेवल में पानी नीचे है और पानी नीचे है तो पानी क्या करेगा, ऊपर की ओर प्रेशर लगाएगा या नहीं? पानी यहां आ गया है और पानी अगर यहां से यहां जा रहा है इस तरीके से तो पानी ऊपर की ओर प्रेशर लगाएगा या नहीं? ये प्रेशर लगाएगा। और अगर पानी यहां पर ऊपर की ओर प्रेशर लगा रहा है तो ऊपर से ड्रेनेज का जो वेट है वो तो उसको थोड़ा सा कंट्रोल कर ले रहा है, लेकिन अगर ड्रेनेज को एम्प्टी कर दिया और फुल सप्लाई लेवल ऊपर चला गया कैनाल बेड लेवल से, full supply level canal bed level से ऊपर चला गया, तो उस कंडीशन में क्या होगा, जो ऊपर की तरफ प्रेशर लग रहा है वो तो लगेगा, लेकिन जो नीचे की तरफ प्रेशर लग रहा है वो जीरो हो जाएगा, वो वर्स्ट कंडीशन होगी। और उस कंडीशन में जो अपलिफ्ट प्रेशर होगा वो मैक्सिमम अपलिफ्ट प्रेशर लग सकता है या नहीं? जो अपलिफ्ट प्रेशर होगा वो मैक्सिमम, क्योंकि यहां पर तो अपलिफ्ट की वैल्यू को कौन कम कर रहा है, ड्रेनेज कम कर रहा है। तो इस कंडीशन है, this is the worst condition is in which structure may fail and this is the condition of maximum uplift pressure और a condition of maximum uplift pressure, uplift pressure, it is a condition of maximum uplift pressure. तो एक बार ये क्वेश्चंस भी पूछा गया था कि maximum uplift pressure canal syphon के केस में मैक्सिमम अपलिफ्ट प्रेशर कब लगेगा, जब ड्रेनेज कंप्लीटली ड्रेन हो चुका है होगा, ड्रेनेज कंप्लीटली खाली हो चुका होगा, उस कंडीशन में क्या लगेगा, मैक्सिमम प्रेशर लगेगा। तो अब बताओ क्रॉस ड्रेनेज वर्क जब भी बनाना है तो किन किन बातों पर डिपेंड कर रहा है। अगर हम बात करते हैं क्रॉस ड्रेनेज वर्क जब भी बनाना है तो किन किन बातों पर डिपेंड कर रहा है, चार बातें बताई थी हमने और चारों बातों पे हम लिखेंगे कि क्रॉस ड्रेनेज वर्क, नोट का सेकंड पॉइंट लिख लो, नोट का सेकंड पॉइंट लिख लो कि cross drainage work decided on the basis of, on the basis of किन किन बेसिस पे डिफाइन होता है। पहला, Water level, water level and bed level of, bed level of canal and drainage. Drainage और कैनाल के बेड लेवल पे। And second point, second point क्या है? Water level and bed level of canal and drainage. And second point क्या बोलता है? सेकंड पॉइंट बोलता है size of canal and drainage. Canal और ड्रेनेज का क्या साइज है, कौन बड़े साइज का है कौन छोटे साइज का है, उस बेसिस पे हम डिफाइन करते हैं किस तरीके से हम बात कर रहे हैं। ठीक है, next cross drainage work, cross drainage work admitting canal water into drainage. Drainage और कैनाल वाटर की क्या कर रहे हैं, मिक्सिंग कर रहे हैं। ड्रेनेज और सॉरी कैनाल और कैनाल वाटर और ड्रेनेज की क्या कर रहे हैं, मिक्सिंग कर रहे हैं। तो अगर हम बात कर रहे हैं in this, in this arrangement both canal water and drainage water, drainage water are allowed to be mixed, are allowed to be mixed. Next point, this arrangement is preferred, this arrangement is preferred when both canal and drainage are of bigger size. दोनों ही क्या होते हैं, बड़े साइज के होते हैं। उस कंडीशन में ही हम इस तरीके का क्रॉस ड्रेनेज वर्क प्रेफर कर रहे होते हैं। ठीक है, और अगेन हम बात करते हैं, अगेन हम बात करते हैं जब हम इस तरीके का वर्क प्रेफर कर रहे होते हैं तो यहां पर हमारा होता है एक Level crossing. Level crossing में क्या होता है, ध्यान रखना, Level crossing में क्या हो रहा है, यहां से ये कैनाल आ रहा है और यहां से क्या जा रहा है आपका, ये ड्रेनेज जा रहा है। तो हम क्या करेंगे, यहां पर बीच में एक पॉन्ड टाइप बना देंगे। ठीक है, तो ये हमारा ड्रेनेज जा रहा है, दोनों ही बड़े साइज के हैं, और ये कैनाल जा रहा है।
तो बीच में यहाँ पर पॉन्ड टाइप बना देंगे और यहाँ पर एक रेगुलेटर लगाएंगे जिसे हम बोलेंगे हेड रेगुलेटर फॉर ड्रेनेज, और यहाँ पर एक रेगुलेटर लगा देंगे। तो पानी यहाँ भरेगा, एक वियर लगेगा या बियर लग जाएगा, कोई भी लगेगा, यहाँ से निकल जाएगा। तो ये जो है ये क्या है, ये रेगुलेटर्स है, ये क्या है, रेगुलेटर्स। और पानी मिक्स हुआ तो कुछ पानी यहाँ पर और कुछ पानी यहाँ पर निकल करके चला गया। ये होती है level crossing. Inlet and outlet की बात करें तो इनलेट एंड आउटलेट कुछ नहीं होता है। इनलेट एंड आउटलेट ये कुछ कंस्ट्रक्शन होते हैं। जैसे एक पॉइंट है, एक डैम बना दिया, वो होता है हमारा इनलेट एंड आउटलेट, ठीक है। तो ये हम बात कर रहे हैं, ये ऐसा कैनाल जा रहा है, ये कैनाल जा रहा है, ठीक है। कैनाल के यहाँ पर एक ओपनिंग प्रोवाइड कर दी, तो यहाँ से जो ड्रेनेज आ रहा होता है वो यहाँ से इनलेट बना देंगे। तो जनरली हम इनलेट एंड आउटलेट प्रोवाइड करते हैं, मतलब एक पाइप इनलेट किया और दूसरी जगह से उस पाइप को निकाल दिया, एक बीच में पूल बनाया, एक पाइप लिया और एक यहाँ से पाइप को इस तरीके से निकाल दिया। तो इस तरीके का कंस्ट्रक्शन हम यहाँ पर कर रहे होते हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं इनलेट कब प्रेफर किया जाता है, preferred, preferred when drainage is small, drainage is small. जब ड्रेनेज स्मॉल हो तब इनलेट पॉइंट पहले प्रेफर किया जाता है, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं आउटलेट का प्रेफर किया जाता है तो प्रेफर्ड, तो इसके लिए मुझे आपको डायग्राम दिखाना पड़ेगा, ऐसे मैं यहाँ पर डायग्राम बना नहीं सकता हूँ, ठीक है। तो थोड़ा सा इमेजिन करना होगा। Preferred when, when canal is small, canal is small relatively हम बात करें, देखो दोनों हैं तो बड़े कंस्ट्रक्शन, बट एक दूसरे के रिलेटिव में कोई ना कोई थोड़ा सा छोटा होगा या नहीं। जैसे हम बात करें एक की लंबाई है 119 सेंटीमीटर, एक की लंबाई है 119.2 सेंटीमीटर, तो जो 0.2 सेंटीमीटर रिलेटिवली थोड़ा सा बड़ा हो गया या नहीं। तो उसी तरीके से हम बात कर रहे हैं कि पहले इनलेट, अगर हम बात करें इनलेट कब बनाएंगे जब ड्रेनेज इज स्मॉल, और आउटलेट कब बनाएंगे जब कैनाल इज स्मॉल। तो उन पॉइंट्स को देखो कैसे, ये एक ड्रेनेज आ रहा है, ये ड्रेनेज आ रहा है, अब ड्रेनेज में यहां से कैनाल आ रहा है, ये कैनाल आ रहा है, ठीक है। तो कैनाल में यहां पर हम बात कर रहे हैं ड्रेनेज छोटा है तो इनलेट बनाएंगे, यहां से एंट्री देंगे पानी की, इसके साथ मिक्स होने के लिए यहां से एंट्री देंगे और फिर आगे की तरफ दोनों निकल जाएंगे, ठीक है। और अगर ये छोटा है, कैनाल छोटा है, तो यहां से एंट्री देंगे पाइप लगा के और आउटलेट पॉइंट वहां से निकाल लेंगे। तो मतलब इसके साथ मिक्स तो कर दिया लेकिन वहां से एक अकेला आउटलेट निकाला है। तो ये कंडीशंस यहां पर बात करनी है तो वहां पर आउटलेट पॉइंट निकाल करके दे देंगे, ठीक है। तो ये कंडीशंस होती हैं हमारी क्रॉस ड्रेनेज वर्क। तो क्रॉस ड्रेनेज वर्क हम कब प्रेफर करते हैं, क्या कंडीशंस होती है प्रेफर की, और हम कितने तरीके के क्रॉस ड्रेनेज वर्क करते हैं कंप्लीट, ये सारा इस एक वीडियो में मैंने यहाँ पर कंपाइल कर दिया है। तो I hope कि चीज़ें आपके लिए क्लियर होंगी और चीज़ें आपको समझ में भी आई होंगी। सो, कैसा लगा आज का लेक्चर्स मुझे बताइएगा। क्या जो आप लोग पूछते हैं बार बार वो सारे डाउट्स क्लियर हो पाए हैं या नहीं, कमेंट सेक्शंस में ज़रूर बताइएगा। और इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट है पूछिएगा, क्योंकि ये टॉपिक बार बार आपका पूछा जा रहा है, इसलिए आपको इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। So thank you everyone, thank you for watching the video. सभी लोग success pride एप्लीकेशंस को डाउनलोड कीजिएगा गूगल प्ले स्टोर पर जा करके, वहाँ से मैं डेली क्विज आपके लिए ओपन करने वाला हूँ जल्दी, और डेली क्विज आपके होंगे उसी एप्लीकेशंस पर, ठीक है। और भी बहुत कुछ होगा जो वन बाय वन आपको पता चलता जाएगा। सो थैंक यू एवरीवन. जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन दबा लेना, क्योंकि आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलता जाएगा, कब लाइव क्लासेस हो रही है वो भी आपको नोटिफिकेशंस मिलता जाएगा। So thank you so much everyone, keep sharing and keep clearing your doubts. Okay, thank you.